Hello guys, welcome to IAS Point. This is Aditi Pandey. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो चलिए हम लोग अपना चैप्टर कंटिन्यू करते हैं आगे। आप सभी को पता है कि चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसे खूब मन लगा के पढ़िए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कालक्रम लिखा है। तो कालक्रम क्या होता है? देखिए, ये जो कालक्रम है ना, ये मानव के उदय, पौधों और पशुओं के बसने की क्रिया के बारे में प्रकाश डालता है, बताता है कि विकास जो है वो कहाँ कहाँ कब कब हुए तथा कौन से विकास महत्वपूर्ण है। परंतु कालक्रम को अध्ययन करने के लिए ना कई सारे रूल्स आपको फॉलो करने होते हैं। तो आइए जानते हैं उन रूल्स के बारे में। पहला क्या है कि राजा ने कब युद्ध लड़े, कौन सा युद्ध कब शुरू हुआ, ये इम्पोर्टेंट, मतलब ये लर्न करना ना उतना इम्पोर्टेंट नहीं होता जितना कि इम्पोर्टेंट होता है ये लर्न करना कि विकास कब शुरू हुआ। मान लीजिए नारियों की स्थिति बुरी थी तो वो सुधारना कब स्टार्ट हुई, ये जो नियम आया ये कब लागू हुआ। जैसे कि मान लीजिए कोई योजना आती है जो 2001 में लागू हुई तथा 2020 तक चल रही है, तो 2001 में वो लागू हुई ना, वो डेट उतनी इम्पॉर्टेंट नहीं है, उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि वो जो योजना थी वो कब प्रभाव में आई, यानी उस योजना का सर्वाधिक जो मतलब कह सकते हैं सर्वाधिक सेवा लोगों को कब प्राप्त हुई, लोगों ने सबसे ज़्यादा उपयोग उस योजना का किस वर्ष में किया, उसकी हाई रेटिंग कौन से ईयर में थी। अगर ये पता चले तो ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रिकॉर्ड्स होते हैं, ठीक है। और भी कई सारे रूल्स हैं, जैसे कि कुछ तिथियां किसी प्रक्रिया के आरंभ या उसकी परिपक्व अवस्था को दर्शाती हैं। ये भी एकदम उसी से रिलेटेड है कि आरंभ इम्पॉर्टेंट है और एक परिपक्वता इम्पॉर्टेंट है कि वो जो हमने क्रिया लागू की है वो प्रभावित बहुत ज़्यादा कौन से साल या कौन से महीने में थी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, इतिहासकार लगातार नए नए साक्ष्यों के आधार पर तिथियों के संशोधन कर रहे हैं तथा पुरानी तिथियों के निर्धारण के लिए भी पुनः एक बार उस पर अध्ययन कर रहे हैं। इसका मतलब है कि मान लीजिए हम कोई मैथ्स का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो हमने उसका आंसर निकाल लिया, पर उसके आंसर को बिल्कुल एक्यूरेट यानी कि एकदम निश्चित तौर पे पक्का करने के लिए हम एक बार और देख लेते हैं ना उस क्वेश्चन को कि इसके आंसर सही है कि नहीं। तो उसी प्रकार इतिहासकार भी जो हैं वो ये कार्य कर रहे हैं कि जो डेट हमने अनुमान लगाए हैं या जो हमें ज्ञात हुए हैं वो पूर्ण रूप से सही हैं कि नहीं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि ऐतिहासिक प्रक्रियाओं में काल अनुक्रम ऊपर या नीचे होना। तो काल अनुक्रम ऊपर नीचे एक आध दो वर्ष कब ज़्यादा होता है। अगर आप किसी दो तीन राइटर्स की बुक को उठाते हैं तो डेट आपको अलग-अलग मिल जाएगा। अगर किसी में 1956 है तो हो सकता है किसी में 1957 हो। मतलब बहुत महत्वपूर्ण नहीं, जो बहुत पहले की बातें हैं, जो बहुत पुरानी पुराने इतिहास है, उसमें ऐसा होता है, तो वो कोई बड़ी बात नहीं होती क्योंकि एक्यूरेट हमें किसी को भी नहीं पता है। ओके, तो ये कालक्रम कैसे दिए गए हैं, देखिए ये कुछ तीन टेबल्स दिए गए हैं जिसमें बताया गया है अफ्रीका, यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया आदि में कौन-कौन से वर्ष में क्या-क्या हुआ। काफ़ी इतिहास से स्टार्ट किया गया है, ठीक है। जो भी ब्लैंक स्थान इसमें दिए गए होंगे ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पे कोई खोज ही नहीं हुई, इसका मतलब ये है कि अभी तक हमें उसके बारे में कोई साक्ष्य यानी कि कोई सबूत अभी तक हमें प्राप्त नहीं हुआ है, तो हमें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, शायद उस वर्ष भी कुछ ना कुछ हुआ हो। ओके, तो इसमें खाली स्थान का मतलब आपको पता चल गया और इसमें सब कुछ बताया गया है। ये टेबल एक एक करके पढ़ूंगी भी तो मैं आपको उतना अच्छे से नहीं समझ आएगा। इसके लिए एक ऑप्शन है कि ये जो टेबल है ये आप सभी के व्हाट्सएप ग्रुप, अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप में हैं तो आप सभी के व्हाट्सएप ग्रुप में ये चला जाएगा, तो आप वहाँ से प्रिंट आउट निकलवा लीजिए या फिर आप इसे लिख सकते हैं, या फिर मैं यहाँ पे शॉर्ट कर देती हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे अच्छे से राइट डाउन कर लीजिए या फिर प्रिंट आउट भी निकलवा लीजिए, आपको जो भी सुविधाजनक लगे आप वो कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आप इसे दो तीन बार अच्छे से देख लेंगे ना, रोज़ एक बार सुबह उठिए और इसे एक बार रीड कर लीजिए, तो ये आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा कि पहिए का आविष्कार किस, किस टाइम पे हुआ, गेहूं और जौ की खेती कब शुरू हुई, कहाँ कहाँ शुरू हुई, जैसे यूरोप में कब हुई, अमेरिका में कब हुई। ओके, तो ऐसे ही तीन पेजेस हैं, ये तीनों के मैं आपको देती हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए दो सेकंड तक रुका हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं पॉज करके। ओके, अब इसका ले लीजिए आप स्क्रीनशॉट। हम्म, अब इसका आप ले लीजिए screenshot. Okay, so thank you. चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा न्यू चैप्टर। ये है समय की शुरुआत से। तो इसके अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे कि जो मानव का विकास है ना वो किस तरीके से हुआ। हम मानव के इतिहास के बारे में जानेंगे। बहुत से वैज्ञानिकों का मानना है ना कि मानव का विकास किसी एक प्रजाति से हुआ है, मतलब हमसे पहले कोई एक प्रजाति थी। हम कहते हैं ना कि बंदर हमारे पूर्वज थे, तो उसी तरीके से वैज्ञानिकों का मानना है कि हमसे पहले बंदर का थोड़ा सा विकसित रूप मानव था, जिसमें धीरे-धीरे शारीरिक ढांचों में विकास होता गया तथा उसके मस्तिष्क का विकास होता गया, जिस तरीके से आधुनिक मानव का निर्माण हुआ है। तो इसके अंतर्गत हम इन सब चीज़ों का अध्ययन करेंगे और सबसे पहले हम जानेंगे कि जीवाश्म क्या होता है, क्योंकि हमने ये कैसे पता चला कि मानव हमसे पहले भी एक अलग टाइप के मानव रहते थे, जीवाश्मों से पता चला। तो जीवाश्म क्या होते हैं, इन्हें इंग्लिश में फॉसल कहते हैं। जीवाश्म है ना, ये बहुत ही पुराने पौधे या जानवर आदि के अवशेष होते हैं, जो कहाँ से मिलते हैं, किसी चट्टान के नीचे जो लाखों वर्ष पहले दबे हों या किसी पत्थर में मिले रहते हैं। जैसे मान लीजिए किसी पत्थर को तोड़ा गया, ठीक है, तो उस पत्थर पे जब रिसर्च किया वैज्ञानिकों ने तो पाया कि उस पत्थर के एक छोटे से पार्ट में ना कैल्शियम फास्फोरस बहुत ज़्यादा है और कुछ प्लेटलेट्स जैसे टुकड़े भी मिले हैं। तो हम ये अनुमान लगा सकते हैं ना कि हाँ वो ह्यूमन होगा। ओके, और अगर हम इसमें डीएनए मिल गया तो हम अच्छे से उसे एग्जामिन कर पाएंगे कि वो क्या है। तो इसी तरीके से इन अवशेषों को क्या कहते हैं, जीवाश्म कहते हैं। ओके, अब आप जानेंगे कि स्पीशीज़ क्या होती है। तो देखिए, कोई भी मानव हो या फिर कोई जानवर या जंतु हो, ठीक है, इन्हें वैज्ञानिक तौर पे स्पीशीज़ कहा जाता है। अगर आप पौधों की भी बात करें तो उन्हें आप प्लांट स्पीशीज़ कहेंगे। अगर आप मानव और जानवर दोनों की बात कर रहे हैं तो इसे आप क्या कहेंगे, एनिमल स्पीशीज़ कहेंगे। ओके, तो देखिए स्पीशीज़ ये हो गई और सभी मानव और पेड़ों को एक साइंटिफिक नाम दिया गया है अंतर्राष्ट्रीय तौर पे, ठीक है, ये सभी जानते हैं। तो बताइए कि ह्यूमन का बायोलॉजिकल नेम क्या है, क्या आपको उसके बारे में पता है? अगर आपको पता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अगर नहीं पता है तो कल मैं आपको इसका आंसर ज़रूर दे दूँगी। ओके, तो चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट पेज पे क्या है कि हमें ना एक बार एक खोपड़ी मिली, खोपड़ी मीन्स सर, ठीक है, उसकी हड्डियाँ हमें मिली, तो हमने उस पर रिसर्च किया। किसने किया? कॉल फरलॉट को ये सौंप दी गई। ये बहुत ही पुराने इतिहासज्ञ थे, इन्हें दी गई। तो इन्होंने क्या किया, प्लास्टर के उपयोग से उस खोपड़ी के ऊपर, जैसे कोई खोपड़ी है, कोई ढांचा है, ठीक है, हमने उसके ऊपर प्लास्टर लगाया, उसे आकार देना शुरू किया, तो इन्होंने पाया कि एक मनुष्य का चेहरा है, लेकिन इस मनुष्य के चेहरे में काफ़ी ज़्यादा भिन्नता है जो कि आज के मनुष्यों से थोड़ी सी अलग लग रही है। जैसे जो जबड़ा है, जबड़ा टीथ के दांतों के पास, वो जो था थोड़ा आगे निकला हुआ था, ठीक है, नाक जो थी तो अलग थी, वो आंखें काफ़ी ज़्यादा बड़ी बड़ी थी, और जो सर था ना वो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा था, और कान थोड़े बड़े बड़े थे। तो इस तरह का उन्होंने देखा, तो उन्होंने बताया कि इससे पहले भी जो मानव थे वो थे, लेकिन थोड़े अलग थे, उनका मस्तिष्क, उनके सोचने समझने की क्षमता अलग थी तथा और भी चीज़ें उनमें डिफरेंट थी। परंतु जो बहुत से वैज्ञानिक थे ना, उन्होंने इस बात पे यकीन नहीं किया, उन्होंने नहीं माना, लेकिन समय बीतने के साथ साक्ष्यों की उपस्थिति के कारण उन्हें ये मानना पड़ा। ओके, आप ये देख सकते हैं खोपड़ी का एक हिस्सा दिया हुआ है, कपाल है ये, इसे कहते हैं, ये निडरथल नियंडरथल मानव की खोपड़ी है। कुछ लोगों ने इस खोपड़ी की जो पुरानता है उसे स्वीकार ही नहीं किया और बताया कि यह खोपड़ी या तो किसी मूर्ख की है या तो किसी जड़बुद्धि प्राणी की है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी थी तो लोगों को लगा कि किसी अविकसित मनुष्य की या फिर जिसे कोई प्रॉब्लम हो वैसे मनुष्य की है। मानव के क्रमिक विकास की अब हम कहानी पढ़ेंगे। अब देखिए, किसी का भी विकास हो, चाहे वो मानव हो, जीव हो या कोई प्रोसेस हो, आप कोई कार्य भी करते हैं ना तो एक क्रम में करते हैं। अगर आप खाना बना रहे हैं तो आप सबसे पहले गैस जलाएंगे। अगर मान लीजिए आपको चावल बनाने हैं, ठीक है, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, चावल लेंगे, उन्हें बीनेंगे, उन्हें साफ़ करेंगे, उन्हें धोएंगे, उन्हें रखेंगे, फिर आपने गैस जलाई या फिर इंडक्शन जलाया, बर्तन में पानी रखा, वो गर्म होगा, फिर उसमें आप चावल डालेंगे, फिर थोड़ा अगर ऑयल डालना चाहते हैं तो डालेंगे, थोड़ा नमक डालना चाहते हैं तो डालेंगे, फिर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे, फिर एक निश्चित टाइम तक छोड़ेंगे। तो एक क्रमिक विकास हुआ ना। आप ऐसा तो नहीं करते हैं ना कि पहले पानी चढ़ा दिया फिर आप बैठ के चावल बीन रहे हैं, ऐसा तो नहीं होता। तो इसी तरीके से किसी का भी विकास अगर हो, कोई भी प्रक्रिया चल रही हो तो एक क्रम के रूप में होती है। तो जो मानव का विकास है वो भी क्रम के रूप में ही हुआ होगा। तो जैसा कि आप ये चार खोपड़ियाँ देख रहे हैं, क ख ग घ, ठीक है, इसमें आप देख रहे हैं ना जबड़ा कैसे बाहर आया हुआ है। रुकिए मैं पॉइंट आउट करती हूँ, ये दिस वन, ये देख रहे हैं आप। फिर इसमें देखिए, इसमें थोड़ी भिन्नता है। फिर इसमें क्या हुआ, सर जो था वो थोड़ा झुका और जबड़ा जो था थोड़ा अंदर आया। और फिर ये है आधुनिक मानव का कपाल, ठीक है। इन चार खोपड़ियों को देखिए, इनमें से एक जो है वो वानर की है, दूसरी जो है ऑस्ट्रेलोपिथिकस नामक प्रजाति की है, तीसरी जो है वो होमो अरेक्टस यानी कि एक सीधे खड़े होकर चलने वाले आदमी की है, चौथी खोपड़ी क्या है, ये होमोसेपियंस की है। होमोसेपियंस कौन है? हम लोग हैं। होमो होम होमोसेपियंस सेपियंस हम लोग का बायोलॉजिकल नेम है। ओके, आज के मानव इसी प्रजाति के हैं। तो चित्र में आपने देखा और इनमें आपने बहुत सारे अंतर और परिवर्तन भी देखे होंगे। ये क्रमिक क्रिया के फलस्वरूप ही उत्पन्न हुए हैं। तो मनुष्य के जो क्रमिक विकास की कहानी है ना, काफ़ी ज़्यादा उलझी हुई है। इस संबंध में बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ कहा है तथा बहुत संशोधन भी हुए हैं, परंतु उनके परिणामों को अब हम इसमें गहराई से पढ़ेंगे, परंतु अभी भी बहुत एग्जैक्ट हम लोगों को नहीं पता है। मानव के विकास के क्रम को 360 से 240 लाख वर्ष पहले तक खोजा जा सकता है। कभी-कभी हमारे लिए इतने समय, मतलब इतने पुराने समय की कल्पना करना ना बहुत कठिन हो जाता है, ठीक है। तीन हज़ार, लेकिन फिर भी दस पृष्ठ एक लाख वर्ष के बराबर और एक सौ पृष्ठ दस लाख वर्षों के बराबर होंगे। इस प्रकार 360 वर्षों के बारे में सोचने के लिए 3600 पृष्ठों की पुस्तक की कल्पना तो करनी ही होगी। यह वह समय था जब एशिया तथा अफ्रीका में स्तनपायी प्राणियों का प्राइमेट नामक श्रेणी का उद्भव हुआ। उसके बाद लगभग 240 लाख साल पहले प्राइमेट श्रेणी के एक उपसमूह का वर्णन हुआ जिसे होमोनाइड कहते हैं। इस उपसमूह में वानर यानी कि ऐप शामिल थे। और फिर बहुत समय बाद लगभग छप्पन लाख वर्ष पहले हमें पहले होमोनिड प्राणियों के अस्तित्व का साक्ष्य मिलता है।
होमोनिड वर्ग जो है ये होमोनाइड उपसमूह से विकसित हुए हैं। इनमें अनेक तरह की समानताएं हैं, कुछ बड़े हैं, कुछ छोटे हैं, कुछ के शरीर का अगला और पिछला हिस्सा लचकदार होता है। इसके विपरीत जो होमोनिड थे वो सीधे खड़े होकर पिछले दो पैरों के बल पे चलते थे। इनके हाथ जो थे ना थोड़े विशेष किस्म के थे, जिनकी सहायता से ये औजार बना सकते थे तथा इनके बारे में भी हम काफ़ी ज़्यादा अच्छे से गहन चर्चा करेंगे। प्राइमेट जो है ये स्तनपायी प्राणियों के एक बहुत बड़े समूह के अंतर्गत का एक उपसमूह है। इस प्राइवेट उपसमूह में वानर, लंगूर, मानव इत्यादि शामिल है, जो पैदा होने से पहले ना एक लंबे समय तक माता के गर्भ में पलता है तथा जिन माताओं के पास दूध पिलाने के लिए बच्चों को ग्रंथियां होती हैं, ऐसे ही भिन्न भिन्न किस्मों के प्राणी इसके अंतर्गत आते हैं, यानी जो स्तनपान करा सकते हैं ऐसे प्राणी इसके अंतर्गत आते हैं, प्राइमेट के अंतर्गत। तो चलिए आगे चलते हैं। इसमें क्या है, हाथ का क्रमिक विकास। हमारे हाथ की जो उंगलियां थी ना वो लंबी नहीं थी और हमारे पास माना जाता है कि पहले अंगूठा भी नहीं था, जिससे हम चीज़ों को होल्ड नहीं कर सकते थे। आकृति इसमें दी गई है, आप देख सकते हैं, इसमें क ख ग तीन आकृतियां दी गई हैं और क जो है ना ये एक चिंपैंजी की है, जो ठीक व सूक्ष्म पकड़ दर्शाती है, जो बहुत ज़्यादा चीज़ों को होल्ड नहीं कर सकता, थोड़ा बहुत पकड़ सकता है। दूसरी आकृति जो है ये होमोनिड की दुरुस्त व सूक्ष्म पकड़ को दर्शाती है। ये तीसरी किसकी है, मनुष्य की, जो एक बहुत सशक्त पकड़ को दर्शाती है। ठीक है, तो ये भी एक क्रमिक विकास का उदाहरण है। होमोनोइड नामक जो परिवार है ये होमोनिडेई के सदस्य होते हैं। इस परिवार में सभी रूपों में मानव प्राणी शामिल है। इसकी कई सारी विशेषताएं भी हैं, जैसे जब होमोनिड में हम आए, इस क्रमिक क्षेत्र में जब हम आए ना, तो हम दोनों पैरों पे चल सकते थे। हाथ की विशेष क्षमता थी जिससे हम औजार बना सकते थे। होमोनिड के आगे कई शाखाओं में से विभाजित कर दिया गया, यानी जो होमोनिड है इसे आगे कई सारे पार्ट्स में डिवाइड किया गया, जिसे हम जीनस कहते हैं। इन शाखाओं में ऑस्ट्रेलोपिथिकस और होमो अधिक महत्वपूर्ण है। इन शाखाओं में तो कई सारी प्रजातियां पाई जाती हैं जिनमें दांत और जबड़ों में काफ़ी ज़्यादा अंतर दिखाई दिए। जैसे होमो की अपेक्षा जो ऑस्ट्रेलोपिथिकस है ना, इसके मस्तिष्क का आकार बहुत बड़ा था, जो जबड़े थे वो बहुत ज़्यादा भारी थे तथा दांत भी बहुत बड़े-बड़े थे। दरअसल इन प्रजातियों का जो भी वैज्ञानिक नाम है वो हम लैटिन भाषाओं से तथा यूनानी भाषाओं से बनाते हैं। उदाहरण के लिए ऑस्ट्रेलोपिथिकस ले लीजिए, ये लैटिन शब्द ऑस्ट्रल यानी कि दक्षिणी और यूनानी भाषा के शब्द पिथिकस यानी कि वानर से मिलकर बना है। यह नाम इसलिए दिया गया क्योंकि मानव के आद्य रूप में उसकी ऐप अवस्था के अनेक लक्षण बरकरार रहे। यानी कि जब मानव का क्रमिक विकास में रूप देखा गया ना तो कुछ कुछ वानर जैसे मिलते थे, इसलिए हमने इसे नाम दे दिया ऐप का, यानी कि वानर का, ठीक है, यानी पिथिकस। आइए जानते हैं जीनस। हिंदी में हम जीनस को वंश कहते हैं, ओके। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। इसमें हमने क्या देखा है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस यानी कि ओल्डुवाई गोर्ज की खोज 17 जुलाई उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। ओल्डुवाई गोर्ज सर्वप्रथम 20वीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में एक जर्मन तितली संग्राहक द्वारा खोजा गया था, लेकिन आगे चलकर यह ओल्डुवाई नाम मेरी और लुइस लीकी के साथ गहराई में जुड़ गया, जिन्होंने 40 वर्ष से भी अधिक समय तक शोध कार्य किया था तथा वहाँ की गई रोमांचित खोजों में उनका काफ़ी ज़्यादा हाथ रहा। लुइस लीकी ने अपनी इस अद्भुत खोज का वर्णन इस प्रकार किया था कि जब मैं उस दिन सुबह उठा ना तो मुझे हल्का बुखार महसूस हो रहा था। मुझे हल्का बुखार महसूस हो रहा था, मेरा किसी काम में मन नहीं था, इसलिए मेरे लिए काम पे जाना परंतु फिर भी ज़रूरी था। हमें अपना पूरा काम करने के लिए सिर्फ सात सप्ताह का ही समय मिलता था, जो जल्दी जल्दी बीत रहा था। सात सप्ताह का समय मेरे लिए बहुत कम था, इसलिए मैंने अपने दोनों कुत्तों सैली और ट्यूटस के साथ खुदाई पर चली और मैं बेचैन होकर पीछे शिविर में ही रह गया। कुछ समय बाद मेरी झपकी टूटी तो मैंने लैंड रोवर की आवाज़ सुनी। वह बड़ी तेज़ी से शिविर की ओर आ रही थी। मुझे पल भर के लिए एक सपना सा आ गया। मुझे लगा कि मेरी और किसी जहरीली बिच्छू ने, यानी मेरी जो लड़की थी, उन्हें किसी जहरीली बिच्छू ने काट लिया है। वहाँ सैकड़ों की तादाद में बिच्छू थे, अथवा किसी सांप ने डस लिया होगा या फिर कोई कुत्ता ही दौड़ा लिया होगा। लैंड रोवर गाड़ी खड़खड़ाहट के साथ रुकी और मैंने कई बार मैरी की आवाज़ सुनी। वह बार बार पुकार रही थी, मैंने उसे पा लिया, मैंने उसे पा लिया। मैं अब भी सिर दर्द से परेशान था, पर मैंने पूछा कि क्या हुआ, क्या मिल गया तुम्हें, क्या चोट खा बैठी? तो मैरी ने कहा, उसी को, बस उस आदमी को, हमारे आदमी को पा लिया, उसी को जिसे हम तेईस वर्षों से खोज रहे हैं, जल्दी आओ, मुझे उसके दांत मिल गए हैं। तो इस प्रकार उन्हें वो जो मानव का कंकाल था वो इन्हें प्राप्त हुआ। कालांतर में जब औजार बनाने और लंबी दूरी तक पैदल चलने की क्रिया में बढ़ोतरी होती गई तो लक्षणों का विकास भी होता गया। जैसे कि देखिए, जब मनुष्य हाथ और पैर दोनों के इस्तेमाल से चलता था, ठीक है, यानी एक तरह से हमारे चार पैर थे, उस टाइम हमारे मस्तिष्क का विकास थोड़ा सा कम था, ओके। फिर हम पेड़ों पे उछलते थे, फिर हम सोचे कि अब हमें चलना भी चाहिए, तो हम अपने पैरों का इस्तेमाल करने लगे। फिर क्या हुआ होगा कि हमें पेड़ से कोई फल चाहिए होंगे, जिसके लिए हम अपने हाथ ऊपर करने लगे होंगे, और फिर उन फलों को तोड़ने के लिए मनुष्य दो पैरों पे खड़ा होना सीखा होगा। और जब दो पेड़ों पर पैरों पे वो खड़ा हो गया होगा तो उसने सोचा होगा कि चल के भी देखते हैं, फिर वो धीरे धीरे चलने लगा। तो इस तरीके से मनुष्य का विकास हुआ था।
उदाहरण के तौर पर दो पैरों पर चल के खड़े होकर चलने की क्षमता के कारण हाथ बच्चों या चीज़ों को उठाकर ले जाने के लिए हम मुक्त हो गए थे। हाँ, पहले हम सभी मतलब दोनों हाथ और दोनों पैरों का इस्तेमाल केवल चलने के लिए करते थे, जिससे कि अपने बच्चों को पकड़ नहीं पाते थे और भी कार्य जो हम नहीं कर पाते थे। परंतु जब हम दो पैरों से चलने लगे तो हमारे दो हाथ फ्री हो गए, जिससे हम बहुत सारे कार्य कर सकते थे। तो मनुष्य को सुविधा मिली। जब हमें सुविधा मिलती है तो हम उस कार्य को और अच्छे से करना चाहते हैं। ओके। तथा लगभग 25 लाख वर्ष पहले ध्रुवीय हिमाच्छादन से जब पृथ्वी के बड़े-बड़े भाग बर्फ से ढक गए तो जलवायु तथा वनस्पति की स्थिति में भी काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन आए और इससे क्या हुआ, जंगल काफ़ी ज़्यादा कम हो गए तथा क्षेत्रफल बढ़ गया, जिससे जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस थे ना, इनके प्रारंभिक रूप धीरे-धीरे लुप्त होते गए और उनके स्थान पर उनकी दूसरी प्रजातियां भी आ गई। नेक्स्ट है आपका होमो, यानी कि एक लैटिन भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ होता है आदमी। यद्यपि हमें पुरुष और स्त्री दोनों, मतलब जो आदमी है उसके अंदर पुरुष और स्त्री दोनों शामिल होते हैं होमो में, ठीक है। वैज्ञानिकों ने होमो को कई प्रजातियों में बांटा है और इन प्रजातियों को उसकी विशेषताओं के अनुसार भी अलग-अलग किए हैं। इस प्रकार जीवाश्म को होमो हैबिलिस, होमो हैबिलिस कौन से जीवाश्म है जो औजार बना सकते थे। दूसरा था होमो इरेक्टस जो सीधे खड़े होकर पैरों के बल चल सकते थे। तीसरा है होमो सैपियंस जो प्राज्ञ या चिंतनशील मनुष्य थे, जो अपनी सोच विचार कर कार्य करने में सक्षम थे। होमो हैबिलिस के जीवाश्म इथियोपिया में ओमो और तांजानिया में ओल्डुवाई गोर्ज ने प्राप्त किए हैं। होमो इरेक्टस के प्राचीनतम जीवाश्म जो थे वो अमेरिका और एशिया दोनों ही महाद्वीप में पाए गए, यथा कुबी फोरा और पश्चिमी तुर्काना, केन्या, मोड़, जकार्तो और संगीरन जावा एशिया में पाए गए जीवाश्म अफ्रीका में पाए गए जीवाश्मों की तुलना में परवर्ती काल के हैं। इसलिए यह अधिक संभव है कि होमोनिड पूर्व अफ्रीका से चलकर एशिया में आए तथा पूर्वोत्तर एशिया और शायद यूरोप में भी 20 से 15 लाख वर्ष पहले गए। ये प्रजातियां लगभग 10 लाख पहले वर्ष तक जीवित रही थीं। नेक्स्ट है हमारा, कुछ दृष्टांतों में जीवाश्मों का नामकरण उनके स्थानों के आधार पर भी किया गया है। जैसे जो विशेष प्रकार के जीवाश्म मिले थे, जैसे जर्मनी के शहर में हाइडलबर्ग में पाए गए जीवाश्मों को होमो हाइडलबर्गेंसिस कहा गया, जबकि नियंडर घाटी में पाए गए जीवाश्मों को होमो नियंडरथलेसिस कहा गया। ठीक है, यूरोप में मिले सबसे पुराने जीवाश्म को होमो हाइडलबर्गेसिस और होमो नियंडरथलेसिस के नाम से जाना जाता है। ये दोनों होमो सेपियंस यानी कि आज्ञ प्राज्ञ मानव जाति के हैं। हाइडलबर्ग मानव जो हैं ये आठ लाख वर्ष से एक लाख वर्ष पूर्व दूर दूर तक फैले हुए थे, यानी इनकी जो जनसंख्या थी वो काफ़ी ज़्यादा थी तथा ये लगभग पैंतीस हज़ार वर्ष पहले तक यूरोप, पश्चिमी और मध्य एशिया में रहा करते थे, परंतु पश्चिमी यूरोप में पैंतीस हज़ार वर्ष पहले अचानक से ये विलुप्त हो गए। सामान्यतः ऑस्ट्रेलोपिथेकस की तुलना में होमो का जो मस्तिष्क था ना वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था तथा जो जबड़े थे वो बाहर थे, उनमें मस्तिष्क के आकार में जो वृद्धि थी वो उनके अधिक बुद्धिमत्ता को बेहतर करती थी, यानी जो उनका याददाश्त थी ना वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत थी। ओके, तो चलिए आपका इतना पढ़ लिया हमने, आगे चलते हैं। मानव के क्रमिक विकास की कहानी अब हम देखेंगे। यदि आप ये एक आप एक टेबल देख रहे होंगे, यदि आप इस पर नज़र डालेंगे तो होमो सेपियंस के अस्तित्व के बारे में प्राचीनतम साक्ष्य हमें अफ्रीका के भिन्न भिन्न भागों से मिले हैं। इससे ये प्रश्न उठता है कि जो मानव की उत्पत्ति है उसका केंद्र कहाँ था? क्या यह केंद्र एक ही था या फिर बहुत सारे थे? आधुनिक मानवों का उद्भव कहाँ से हुआ था आखिर? ऐसे कई सारे प्रश्न हुए तथा इन पर काफ़ी ज़्यादा विवाद हुआ। काफ़ी ज़्यादा विवाद हुआ। निरंतरता मॉडल, इसमें पहला मत क्या आया? क्षेत्रीय निरंतरता मॉडल यानी कॉन्टिन्यूटी मॉडल को मानते हैं, जिसके अनुसार अनेक क्षेत्रों में अलग-अलग मनुष्यों की उत्पत्ति हुई। और एक दूसरा मत स्थापित किया गया रिप्लेसमेंट मॉडल यानी कि प्रतिस्थापन का मॉडल, इसका समर्थन करता है। इसके मुताबिक मनुष्य का जो उद्भव है ना वो एक ही स्थान यानी कि अफ्रीका में हुआ। यह तर्क वर्तमान मानव में दिखने वाले लक्षणों को क्षेत्रीय विविधताओं पर आधारित है। मनुष्य एक ही स्थान पर पैदा हुआ। क्षेत्रीय निरंतरता मॉडल के अनुसार यदि हम देखें तो भिन्न-भिन्न प्रदेशों में रहने वाले होमो सेपियंस का आधुनिक मानव के रूप में विकास धीरे-धीरे तथा अलग-अलग रफ्तार से हुआ। इसीलिए आधुनिक मानव दुनिया के भिन्न-भिन्न भागों में पहली मर्तबा अलग-अलग स्वरूप में दिखाई दिया। यह तर्क आज के मनुष्यों के लक्षणों की विविधताओं पर आधारित है तथा इस दृष्टिकोण के समर्थन में बोलने वालों के अनुसार ये उपयुक्त असमानताएं एक ही क्षेत्र में रहते आए हैं पहले से ही। होमो इरेक्टस और होमो हाइडलबर्गेंसिस।
समुदायों में जो भिन्नता पाई जाती है उनके आधार पे मत दिए गए हैं। तो अब हम आपका लेक्चर यहीं पे स्टॉप करते हैं, कल हम आगे से कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्यूरी हो या फिर कोई भी डाउट हो तो आप इससे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आपके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश की जाएगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ज्ञान जितना बांटो उतना बढ़ता है। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। And thank you so much for watching. Take care.